इट और यूपिटेट वाला जो कोर्स है देखिये सेफेलो कॉडल यानि हैट टू फुट यानि सर से यह सीध्या वाला जो है यह सेफेलो कॉडल है सर से पैर के अंगुठे तक विकास होगा पहले सर डिवलेप होगा फिर गरदन समाल नहीं सेखेगा फिर बाकी के बॉड़ी है यह सेफेलो कॉडल की है वहीं जो यह प्रॉक्सिमो डिस्टल लिखा हुआ है अगर आप देख पा रहे होंगे प्रॉक्सिमो डिस्टल यानि मिड लाइन टू एक्स्ट्रिमिटीज यानि केंद्र से सीमाओं की ओर केंद्र क्या है आपका हाट या रीड की हड़ी हो सकती है यह केंद्री तो है ठीक गिक्रिंटी हो सकती है आपका हाट हो सकता है अगन बाकी की तरफ पहले आप देख ने है बच्छा पूरी पड़ी यूज करना सीकता फिर अफर धिर भाँर की तरफ कंट्रोल आता है मतलब सेंटर से आउटर बॉड़ीज या एक्सिमिटी सी त यानि मनुष्यों में विकास की जो दिशा है, जो डिरिक्षन है, वो कैसी है? Distal proximo, caudal to cephalo, cephalo to caudal, या only cephalo, cephal का मतलब खोपड़ी, ठीक? Cephal का मतलब यह आपका सर, यह तो understood है, distal proximo तो कुछ होता नहीं है, proximo distal है, और उसका अलग-अलग कोई मतलब नहीं है, proximo distal का अपना ही एक मतलब होता है, दाइरा, center से बाहर की हो जाना, यह ultra ही लिख दिया नहीं, caudal to cephalo का मतलब है, pair से सर, ultra नहीं होता, caudal to cephalo नहीं ह caudal, मतलब सिरोध बदोन मुखी कह देते हैं इसको, विकास की जो दिशा है, दो दिशाई होती है, एक होती है proximo distal, दूसरी होती है cephalo caudal, cephalo caudal जो है, वो सर से pair की हो, head to toe जाता है, जो विकास की दिशा है, वो सर से pair के अंगूठे की तरफ जाएगी, यह नहीं जो तक होती है विकास की दिशा, दो दिशाई हैं जिनमें से यहाँ पर सिर्फ एक ही सही है, बाकी सब गलते हैं, अगर यह